Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज मैं जो रीडिंग लेकर आई हूँ डियर गाइस आपके लिए नेक्स्ट 48 आवर्स तक की रीडिंग लेकर आई हूँ। नेक्स्ट 48 आवर्स में कैसा रहेगा आपका रिलेशनशिप, नेक्स्ट 48 आवर्स में कैसी रहेगी आपका करियर, नेक्स्ट 48 आवर्स में कैसी रहेगी आपकी एनर्जीज आपके पर्सन के साथ, इस चीज़ को टैरो कार्ड पे देखेंगे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होकर मेरी इस रीडिंग को देखिए कि क्या होने वाला है नेक्स्ट 48 आवर्स में। सो, ये जो रीडिंग है वो करियर पर भी है, यानी कि नेक्स्ट 48 आवर्स में मैं आपके करियर को भी देखने वाली हूँ, नेक्स्ट 48 आवर्स में मैं आपके रिलेशनशिप को भी देखने वाली हूँ कि आखिर बदलाव क्या होंगे नेक्स्ट 48 आवर्स में, क्या ऐसे चेंजेस हैं जो आप फील करोगे एंड एनर्जीज क्या होने वाली है, इस चीज़ को देखेंगे। सो जनरल रीडिंग है ये, तो सभी लोग देख सकते हैं। राशियां जो भी होंगी मैं इस टैरो कार्ड रीडिंग में आपको बताने वाली हूँ कि राशियाँ क्या हैं। और दूसरी चीज़ है यहाँ पर यूनिवर्स को ज़रूर याद करा करिए, जब भी आप रीडिंग को देखें यूनिवर्स को ज़रूर याद करें। तो चलिए सबसे पहले एनर्जीज़ को चेक करेंगे इस समय पर कि आपकी एनर्जीज़ क्या है। तो सबसे पहले आपकी एनर्जीज़ को चेक करूँगी मैं। सबसे पहले आपकी जो एनर्जीज मुझे इस समय पर आ रही है, क्लियरिटी की आ रही है। ऐसा लग रहा है आपकी एनर्जीज को देखकर कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हो। ऐसा है क्या? कंफ्यूजन, क्लियरिटी रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा क्लियरिटी चाहते हो लेकिन क्लियरिटी रिलेशनशिप में नहीं मिल रही है। स्ट्रेस में हो, करियर की तरफ फोकस करते हो, करियर चाहते हो कि आपका करियर अच्छा हो, लेकिन मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि करियर की तरफ फोकस कर नहीं पा रहे हो। ये एनर्जीज आ रही है। दूसरी चीज़ सैडनेस और आइसोलेशन का कार्ड भी है। तो कहीं ना कहीं अगर मैं आपकी एनर्जीज़ को देखूं तो कुछ चीज़ें मुझे बहुत तेज़ी से दिखाई दे रही हैं। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर यही दिखाई दे रही कि अकेलापन बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा अकेलापन हो रहा है, बहुत ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हो। दूसरी चीज़ करियर जो है, करियर में एफर्ट्स कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, ईमानदारी से कर रहे हो बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी करियर में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बदलाव नहीं हो रहे हैं या फिर ग्रोथ नहीं हो रहा है, ऐसी चीज़ें हो रही हैं। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे तभी आप इस रीडिंग को कम्प्लीटली देखिएगा। और यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ क्लियरिटी, जैसे मैं बोल रही हूँ तो क्लियर नहीं हो रहा, बहुत ज़्यादा क्लियरिटी चाहते हो रिलेशनशिप में, क्योंकि अप एंड डाउन की एनर्जीज यहाँ पर शो हो रही है, ऑन ऑफ ऑन ऑफ सिचुएशन। बहुत टाइम से आप इस ऑन ऑफ सिचुएशन को के साथ जो है वो है, तो पार्टनर की साइड से ना तो कोई क्लियरिटी मिल रही है और कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा हो रहा है। जितनी क्लियरिटी चाहते हो, पर्सन से बात करने की कोशिश करते हो, क्लियरिटी लेने की कोशिश करते हो, उतनी ही क्लियरिटी आपको नहीं मिलती है। तो ये स्थिति मुझे आपकी रिलेशनशिप में भी दिख रही है। करियर में मुझे एक चीज़ और दिखाई दे रही है, कुछ लोगों की एनर्जी जो मुझे रिसीव हो रही है, बिजनेस की तरफ बहुत ध्यान जा रहा है आपका। किसका ध्यान जा रहा है बिजनेस की तरफ, ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मुझे जो एनर्जीज मिल रही है इस समय पर, बिजनेस, कुछ नया बिजनेस ग्रो करना चाहते हो, खोलना चाहते हो, या फिर आप किसी बिजनेस में ऑलरेडी हो लेकिन बिजनेस काफ़ी टाइम से ग्रो नहीं कर रहा है, तो ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर आपकी फील हो रही है। तो चलिए अभी मुझे ये बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में क्या ऐसी एनर्जीज आपकी हो रही है। तो चलिए अभी ये देखते हैं कि नेक्स्ट 48 आवर्स में क्या क्या चेंजेस होंगे। राशियाँ जो मुझे दिख रही हैं, मेष राशि, मिथुन राशि, टॉरस राशि, वृषभ, कर्क राशि, कन्या राशि, वर्गो, लिब्रा, जेमिनाई। अब पार्टनर की जो एनर्जीज आ रही है नेक्स्ट 48 आवर्स में क्या चेंजेस होंगे। देखो पार्टनर की एनर्जीज के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर जो देख रही हूँ नेक्स्ट 48 आवर्स में कहीं ना कहीं कुछ क्लियरिटी मिल सकती है। बहुत ज़्यादा क्लियरिटी तो नहीं मिलेगी नेक्स्ट 48 आवर्स में, लेकिन हाँ कुछ लोगों को हो सकता है कि बहुत ज़्यादा क्लियरिटी मिले। मतलब लाइक कुछ ऐसी चीज़ें हैं, सीक्रेट्स हैं जो नेक्स्ट 48 आवर्स में आपके सामने आने ही आने हैं। हो सकता है कि कुछ आ, बातें ऐसी हैं जो शायद आप पहले से जानते हो अपने रिलेशनशिप में, लेकिन आप कंफ्यूज हो कि हाँ भाई ऐसा है कि नहीं है, तो वो चीज़ें भी क्लियर होने वाली हैं। दूसरी तरफ से मैं यहाँ पर जो देख रही हूँ कि पार्टनर की अगर आप current feeling बोलना चाहेंगे तो current feeling में आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अकेलापन फील करेंगे, ठीक है। ये जिसकी भी पार्टनर है, I don't know, energies यहाँ पर अकेलापन वाली हो रही है, अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील कर रहे हैं, हैप्पीनेस नहीं है। बर्डन की एनर्जीज़ को मैं यहाँ पर देख रही हूँ, किसी चीज़ का बर्डन है रिलेशनशिप में, वो आगे बढ़ना चाहते हैं आपके पर्सन। जो मैं एनर्जीज देख रही हूँ उसके अकॉर्डिंग अभी भी आपके पर्सन की जो एनर्जीज मुझे मिल रही है उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग ये आपसे कांटेक्ट भी करना चाहते हैं, अपने रिलेशनशिप में आपके साथ आगे भी बढ़ना चाहते हैं। मेन चीज़ क्या हो रही है कि बर्डन, इस बर्डन को मैं बहुत ज़्यादा फील देख रही हूँ कि बर्डन की वजह से वो ना तो आपको कमिटमेंट दे पा रहे हैं, ना ही आपसे प्रॉपर तरीके से बात कर रहे हैं। तो बर्डन जिस चीज़ का है वो नेक्स्ट 48 आवर्स में कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी आपको क्लियर हो जाएंगी, या तो आपके पर्सन खुद आपको आके मैसेज करेंगे, कॉल करेंगे, आपको अपनी फीलिंग्स शेयर करेंगे कि हाँ भाई वो किस बर्डन में है, किस प्रेशर में है, वो चीज़ भी हो सकता है कि वो आपको बताएं नेक्स्ट 48 आवर्स में। दूसरी चीज़, कोई ऐसा पर्सन आपके लाइफ में सडन आने का योग हो रहा है नेक्स्ट 48 आवर्स में, ठीक है। कोई ऐसा पर्सन जो या तो पास्ट का पार्टनर हो सकता है, आपका बहुत पुराना पार्टनर हो सकता है, या फिर सडन कोई ऐसा पर्सन अचानक से आपके सामने आ जाएगा जिसको शायद आप आ, पहले आपके साथ उनका रिलेशनशिप हो या फिर बहुत पहले आप उनसे मिले हो। तो कन्फ्यूज़न यहाँ पर ये जो चीज़ का है वो मैंने आपका दूर कर दिया है कि वो जो पार्टनर होगा वो चाइल्डहुड फ्रेंड भी हो सकता है, उनके साथ हो सकता है कि आपका पहले का कोई रिलेशनशिप हो, तो वो चीज़ें डिस्कशन हो सकती हैं। मतलब सडन कभी-कभी क्या होता है कि आप इस चीज़ के बारे में सोच भी नहीं रहे हो और अचानक से वो एनर्जीज़ आपकी आपके साथ मैच हो जाए या फिर एनर्जीज़ आपकी आपके साथ कनेक्ट हो जाए। तो सेम सिचुएशन ऐसी है। तो नेक्स्ट 48 आवर्स में इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कोई ऐसा पर्सन या तो रिटर्न हो सकता है, लौट सकता है आपकी लाइफ में, या फिर कोई ऐसा पर्सन, कोई ऐसा पार्टनर जो बहुत पहले आपसे मुलाकात हुई हो, आपसे बात हुई हो, लेकिन अचानक सडन आपको सर्च कर रहे हो और आप उन्हें मिल जाए। फिर बात क्या है, जब वो आप उनको मिल जाएंगे तो वो आपसे अपनी फीलिंग शेयर कर देंगे। तो ये चीज़ नेक्स्ट 48 आवर्स में मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। एनर्जीज यहाँ पर ये भी कह रही है नेक्स्ट 48 आवर्स की कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा मतलब गिल्ट फील कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा गिल्ट फील कर सकते हैं। कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जो आपके बीच में हुई हो, लेकिन उन्होंने आ, कुछ उनकी तरफ से मिस्टेक्स हुई हो, ठीक है, लेकिन उन्होंने आ, उन चीज़ों को कभी भी नहीं माना हो कि हाँ उनसे गलती हुई है, लेकिन कुछ तो गलती हुई होगी ना आपके पर्सन से, क्योंकि यहाँ पर कार्ड में आप एक पर्सन को देख रहे हैं जो कि आपके आगे आ, हाथ जोड़ के खड़ा हुआ है, नतमस्तक खड़ा हुआ है और आपसे कह रहा है कि भाई सुनो, मुझे सुनो, ध्यान से मेरी बात को सुनो, मैं तुमसे क्षमा मांगने आया हूँ, मैं तुमसे सॉरी बोलने आया हूँ। तो ये पर्सन की एनर्जी जो है वो आपके साथ कनेक्ट हो सकती है। मतलब नेक्स्ट 48 आवर्स में ऐसी सिचुएशन बन सकती है कि जो आपका पार्टनर है, जो पर्सन है, वो आपसे सॉरी बोल सकते हैं या फिर आपसे आके अपनी जो गलतियां उनसे हुई हैं, मिस्टेक्स हुई हैं, उनके लिए आपसे बात कर सकते हैं। नेक्स्ट 48 आवर्स में बहुत ही खूबसूरत कार्ड है। तो नेक्स्ट 48 आवर्स में कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती है जैसे कि बहुत ज़्यादा आप इस समय स्ट्रेस में हो, बहुत ज़्यादा परेशान हो, ठीक है, तो अचानक से मूड जो है वो स्विंग हो सकता है, अच्छा अच्छा की तरफ भी जा सकता है, एनर्जीज चेंजेस में भी बदलाव की तरफ एनर्जीज लेकर जा रही है। ट्विन फ्लेम एनर्जीज जिसकी भी है, ट्विन फ्लेम पार्टनर आपका हो सकता है वो आपसे मिले, क्योंकि ट्विन फ्लेम की एनर्जीज बहुत तेज़ी से आ रही है, तो आप मिल सकते हो अपने ट्विन फ्लेम पार्टनर से नेक्स्ट 48 आवर्स में।
नेक्स्ट 48 आवर्स में अगर आप लोगों के बीच में ब्लॉक कांटेक्ट है, आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है और वो किसी भी कीमत पर आपको अनब्लॉक नहीं कर रहे हैं, काफ़ी टाइम से आप जो है वो अनब्लॉक के लिए उनसे बोल रहे हो या फिर आप उनसे बोल रहे हो कि मेरी बात को सुनो, समझो या मुझे अंडरस्टैंड करो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो पार्टनर है वो भले ही आपसे बात नहीं कर रहे हैं, भले ही आपसे नहीं बोल रहे हैं, लेकिन वो सब कुछ ऑब्जर्व कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड है वो इसी चीज़ का है और वो हर तरीके से उनकी जो नज़र है ना वो आपकी तरफ है। वो देख रहे हैं कि आप अपनी लाइफ में जो है वो क्या कर रहे हो, किस तरीके से आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो या फिर आपकी लाइफ में क्या-क्या चेंजेस हो, हो रहे हैं आगे आने वाले टाइम में, इस टाइम पर। तो आपके पर्सन आपके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं इस कार्ड के अकॉर्डिंग, जो कि बहुत उनका जो कांटेक्ट होगा वो आपके लिए और आपके रिलेशनशिप के लिए मुझे बहुत ज़्यादा एक अच्छी ऊर्जा को जो है आपकी तरफ अट्रैक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट 48 आवर्स में कुछ गिले शिकवे आपके और आपके पर्सन के बीच में हो सकते हैं, जो चूँकि बहुत पहले के भी मुझे दिखाई दे रहे हैं, मतलब काफ़ी पुरानी मिसअंडरस्टैंडिंग सडन क्लियर होने वाली है। हो सकता है इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो नेक्स्ट 48 आवर्स में जो मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर होगी उस चीज़ में बहुत ज़्यादा समटाइम्स अग्रेसिव हो सकते हो आप भी और आपके पर्सन भी। उस चीज़ का ध्यान रखें, उस चीज़ पर फोकस करें, कंसंट्रेशन करें, क्योंकि नेक्स्ट 48 आवर्स में आपका जो आ, मिलना का जो मतलब एनर्जीज आ रही है वो ट्विन फ्लेम की ज़्यादा आ रही है। आप किसी ट्विन फ्लेम से मिल सकते हो, ठीक है। तो अगर आप भी अपने ट्विन फ्लेम से मिले या ट्विन फ्लेम से आपका कांटेक्ट हुआ और कुछ पुराने गिले शिकवे हैं आप दोनों के बीच में, तो उन चीज़ों की तरफ बहुत ज़्यादा माइंड को नहीं लेकर जाना है। ज़्यादातर पीछे की बातें नहीं करनी चाहिए। पास्ट की बातों से क्या होता है कि हम अपने आज को और आने वाले कल को दोनों ही चीज़ों को डिस्टर्ब कर लेते हैं। पास्ट अगर अच्छा है तो फिर बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें कीजिए, लेकिन पास्ट में अगर मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, झगड़े हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हो गई हैं जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई है ना, तो उन बातों को ना करने में ही भलाई है। आज को देखो और आने वाले कल को देखो, क्योंकि ज़िंदगी आज और आने वाले कल में है। जो बीत गया वो बीत गया। तो डियर गाइस, ये थी एनर्जीज। अगर आपको पर्सनली Tarot card reading, जन्म पत्री, जन्म कुंडली बनवानी है या इस पर बात करनी है, कुंडली एनालिसिस करवानी है, tarot card reading career finance के लिए ऊपर करवानी है, रिलेशनशिप मैरिज के लिए, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो नंबर है वो वीडियो पर मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप देख सकते हैं। सो डियर गाइस, अगले 48 घंटे नेक्स्ट 48 आवर्स की एनर्जीज मैंने आपको बताई। I hope so आपके साथ ये एनर्जीज रेजोनेट करे। कितना रेजोनेट किया है ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। And take care, bye bye.